Hello everyone, MEENA Ki RASOI में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सिंघाड़े का अचार। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और BELL ICON press कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे आपको। मैंने यहाँ पर वन के जी shighada ले लिया है और उसको अच्छे से धो लिया है। अब हम ये डंठल वाले पार्ट को हटाएँगे चाकू की सहायता से। ये देखिए, हमने डंठल वाला पार्ट हटा दिया है और चाकू की सहायता से दो हिस्से कर देंगे हम सिंघाड़े का। ये देखिए, डंठल वाला पार्ट हमने हटा दिया है। बारी बारी से हम सभी सिंघाड़ों के डंठल के पार्ट को हटा देंगे और उनको दो हिस्से कर देंगे सिंघाड़ों के। ये देखिए, हमने यहाँ पर सभी सिंघाड़ों के दो पार्ट कर दिए हैं। अब हम यहाँ पर मसाले की तैयारी करते हैं। मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है। बाउल के अंदर डालेंगे हम थ्री टेबल स्पून sarso powder. हमने यहाँ पर सरसों को साबुत लिया था, उसको हल्का दरदरा कर लिया है। थ्री टेबल स्पून coriander powder, उसको भी हल्का दरदरा कर लिया है। वन टेबल स्पून kalonji, वन टेबल स्पून Ajwain, वन टेबल स्पून maithi dana और फोर टेबल स्पून जीरा और सौंफ का पाउडर हमने दोनों बराबर क्वांटिटी में लिया है। टू टेबल स्पून garam masala और फोर पिंच हींग। हमने यहाँ पर दोनों नमक लिए हैं, तो ब्लैक सॉल्ट और वाइट सॉल्ट। आप चाहो तो यहाँ पर वाइट सॉल्ट का ही इस्तेमाल कर सकते हैं। और two tablespoon red chili powder, three tablespoon Haldi Powder और इनको चम्मच की सहायता से अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं। और यहाँ पर मसाले कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आपको जो मसाले पसंद हैं आप वो मसाले ऐड कर सकते हैं। और इस अचार को एक साल तक, दो साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। हमारा मसाला यहाँ पर अब रेडी हो चुका है। तो अब हमने जो सिंघाड़े के दो पार्ट किए थे उनमें मसाला हम भरेंगे। देखिए इस तरीके से आप दबा दबा कर मसाला भर सकते हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार, सुविधा अनुसार मसाला कम ज़्यादा भी भर सकते हैं। ये देखिए, हम यहाँ पर मसाले भर रहे हैं सिंघाड़े के अंदर। बारी बारी से हम सभी सिंघाड़ों को इसी तरीके से भरेंगे।
ये देखो, यह सिंघाड़े का अचार बहुत ही स्वादिष्ट और लाजवाब लगता है। इसको पूरी पराठे के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। हमने यहाँ पर पतीले के अंदर सारे सिंघाड़ों को भर दिया है और इसको तीन से चार दिन के लिए छोड़ देते हैं और प्लेट से ढक दिया है। अब हमारे यहाँ पर तीन से चार दिन हो चुके हैं। तो देखिए सिंघाड़े हमारे काफ़ी अच्छे हो गए हैं और उनके अंदर मसाला भरा था जो भी अच्छे से फूल गया है। अब हम इन सिंघाड़ों को एक डब्बे में भर देंगे। आप चाहो तो कांच का कंटेनर या प्लास्टिक का डब्बा कोई सा भी अपनी सुविधा अनुसार भर ले। ये देखिए हमने यहाँ पर सारा सिंघाड़ा अचार वाला भर दिया है। अब हम इस अचार के अंदर डालेंगे ऑयल। ये देखिए हमने अचार भी, तेल भी डाल दिया है। और अब हम इसको ढक्कन लगा देते हैं। यहाँ पर हमारा अचार रेडी हो गया है और इसको 10-15 दिन बाद खा सकते हैं। और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।